असलाम अलेकुम जी आज हम आपको आगाह करते हैं रेस्क्व वान वान टू टू की एक ऐसी कारकरदगी से जो के एक जिन्देगी को बचाने का सबब वो यह है कि रेस्क्यू 1122 की गाड़ी में बच्चे ने जनम लिया इसकी तफसील से हम आपको आगाह करते हैं कि यह किस तरह से मुम्किन हुआ इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वा तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस की बहुत शुक्रिया इसकी तफसिलात कुछ इस तरह से हैं कि रेस्क्यू 1122 की एम्बॉलेंस में एक खातून जो के हामिला थी और डिलिवरी के टाइम के करीब थी तो उन्हें तैसीर जहंगीरा साइदिकाबाद शैदू की रिहाशी इस खातून को हस्पताल मुनतकिल किया जारा था जबके हालात को देखते हुए रेस्क्यू स्टेशन 33 शैदू की एहलकार एमरजनसी मेडिकल टक्निशन समरीन गुल ने अपने पेशावाराना तजर्बे को बुरुए कार लाते हुए एम्बॉलेंस में ही खातून की डिलिवरी कर दी और आपको यह आगाह करते चले के तमाम जो वन वन टू टू की एम्बॉलेंसिस होती हैं उन में यह तमाम जो आलात है इससे मतलका वो मुझूद होती हैं रेस्क्यू वन वन टू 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 नुशहरा के तरजमान के मताबिक मनो मौलूद बेबी और इसकी वालदा बिलकुल खेरियत से हैं बाकाइद और खुशबगती से यह मामला ठीक रहा ताहम अक्समारे यह अक्सर बदकिस्मती और लापरवाही से और बेहतियाती से यह वक्त जो है डिलिवरी का और यह बच्चे के बिदाश के जो टाइम पिरिड होता है वो घर में ही गुजार दिया जाता है और डॉक्टर्स की पिशा रहता है अपना ख्याल कीजिए और अपने साथ साथ दूसरों का भी अल्ला हला की जाता है